Hello Friends, आप सबका फिर से एक नए वीडियो में स्वागत है। सो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप इंस्टाग्राम की स्टोरी को जैसे ही आप अपलोड करोगे स्टोरी पर रील्स को, वो ऑटोमेटिकली आपकी स्टोरी गैलरी में सॉन्ग के साथ म्यूजिक के साथ डाउनलोड हो जाएगी। हाँ फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको कहीं पर भी कॉपी लिंक करके डाउनलोड करने की ज़रूरत नहीं है। आप जैसे ही स्टोरी को अपलोड करोगे, रील्स वीडियो को अपलोड करोगे, तो वो गैलरी में ऑटोमेटिकली सेव हो जाएगी। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो, मैंने कई सारे रील्स को यहाँ पर मेरी ऑटोमेटिकली गैलरी में सॉन्ग के साथ म्यूज़िक के साथ सेव हो जाती है। तो उसके लिए आपको इंस्टाग्राम में एक ऑप्शन मिल जाता है जिसको आपको ऑन करना होगा। जैसे ही आप उस ऑप्शन को ऑन करोगे तो आपकी सारी स्टोरी जो भी आप अपलोड करते हो वो म्यूज़िक के साथ गैलरी में सेव हो जाएगी। तो फ्रेंड्स, उसके लिए आपको वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक देखते रहना है। और आपने अभी तक मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और सब्सक्राइब करने के बाद ऑल के बटन पर क्लिक कर दीजिए। आइए फ्रेंड्स, चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको इंस्टाग्राम को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपको यहाँ पर इंस्टाग्राम के राइट साइड कॉर्नर में ये जो थ्री लाइन दिख रही है उस पर आपको क्लिक कर देना है। उस पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको एक सेटिंग का ऑप्शन मिल जाता है, उस पर आपको क्लिक कर देना है। उस पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको एक प्राइवेसी करके ऑप्शन मिल जाता है, तो उस पर आपको क्लिक कर देना है। अब जैसे ही आप उस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको एक स्टोरी का ऑप्शन मिल जाता है, तो ये स्टोरी वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पर नीचे स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको सेव स्टोरी टू गैलरी ये वाला जो ऑप्शन दिख रहा है उसको आपको ऑन कर देना है। इसका मतलब जैसे आप इसको ऑन करोगे उसके बाद आप अपने इंस्टाग्राम की स्टोरी में कोई भी रील्स वीडियो को या तो फिर स्टोरी को या तो फिर फोटो को आप अपलोड करोगे तो वो ऑटोमेटिकली आपकी स्टोरी गैलरी में सॉन्ग के साथ और म्यूजिक के साथ सेव हो जाएगी। तो आपको यहाँ पर ये दोनों ऑप्शन को ऑन कर देना है। अब मैं यहाँ पर आपको लाइव दिखा देता हूँ कि कैसे ये ऑटोमेटिकली अपनी गैलरी में सेव हो जाती है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो मैंने ये स्टोरी अपलोड की है। अब ये स्टोरी मेरी गैलरी में भी सेव हो चुकी है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो ये मेरी इंस्टाग्राम की मेमोरीज है। तो यहाँ पर मैं आपको एक लाइव वीडियो दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो हम लोग यहाँ पर किसी भी एक यहाँ पर इंस्टाग्राम की रील्स को स्टोरी पर अपलोड कर लेते हैं। तो जैसे कि मैं यहाँ पर ये वाले रील्स को स्टोरी पर अपलोड कर लेता हूँ। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो मैं यहाँ पर ये स्टोरी को रील्स को अपलोड कर देता हूँ। तो यहाँ पर ये मेरी स्टोरी अपलोड हो रही है। सो फ्रेंड्स, आप लोग यहाँ पर देख सकते हो हमारी इंस्टाग्राम की स्टोरी यहाँ पर अपलोड हो चुकी है, रील्स वीडियो यहाँ पर अपलोड हो चुका है। तो हम लोग यहाँ पर चेक कर लेते हैं कि ये स्टोरी हमारी गैलरी में सेव हुई है या नहीं। यहाँ पर मैंने कुछ भी नहीं किया है, ये ऑटोमेटिकली सेव हो जाएगी। तो यहाँ पर मैं गैलरी को ओपन कर लेता हूँ। अब यहाँ पर आप लोग देख सकते हो गैलरी में ये स्टोरी, ये रील्स वीडियो म्यूज़िक के साथ गैलरी में सेव हो चुकी है। तो बड़ी आसानी से आप इसको गैलरी में सेव कर सकते हो। यहाँ पर आपको कहीं पर भी कॉपी लिंक करके डाउनलोड करने की ज़रूरत नहीं है, आप इसको यहाँ पर इजीली सेव कर सकते हो।
और दोस्तों अगर आपको यहाँ पर रील्स को स्टोरी पर अपलोड नहीं करना है और उसके बाद कोई स्टोरी को डाउनलोड करना है, जैसे कि आपको यहाँ पर एक रील्स का सेक्शन मिल जाता है, तो यहाँ से आपको किसी स्टोरी को डाउनलोड करना है लेकिन उसको आपको स्टोरी पर अपलोड नहीं करना है, ये रील्स वीडियो को डाउनलोड करना है गैलरी में, तो आप इसको डाउनलोड कर सकते हो। जैसे कि यहाँ पर आपको थ्री डॉट पर ऑप्शन पर क्लिक कर देना है और यहाँ से आपको लिंक को कॉपी कर लेना है। अब आप इसको अगर स्टोरी पर अपलोड करते हो तो ये ऑटोमेटिकली आपकी गैलरी में सेव हो जाएगी, लेकिन आपको ये स्टोरी पर अपलोड नहीं करना है और गैलरी में सेव करना है, तो उसके लिए आपको यहाँ पर क्या करना होगा, आपको गूगल पर जाना होगा और गूगल पर जाने के बाद आपको यहाँ पर सर्च कर लेना है Instagram Story डाउनलोड। तो फ्रेंड्स जैसे आप Instagram Story Download पर लिखोगे तो यहाँ पर आपको एक कोई भी वेबसाइट को ओपन कर लेना है और उसके बाद आपको जिसकी भी वेबसाइट जिसकी भी रील्स वीडियो आपको अच्छी लगी है उसका यूज़र नेम आपको यहाँ पर लिख देना है और डाउनलोड पर क्लिक कर देना है, आपकी ये स्टोरी डाउनलोड हो जाएगी। लेकिन दोस्तों यहाँ पर मैं आपको एक बात बता दूं, अगर आपको यहाँ पर क्या करना है, आपको ये सब काम नहीं करना है, यानी कि आपको गूगल पर जाकर स्टोरी को डाउनलोड नहीं करना है या तो फिर किसी भी ब्राउज़र पर जाकर स्टोरी को डाउनलोड नहीं करना है, तो आपको यहाँ पर अपना इसको क्या करना है होगा, इसको यहाँ पर शेयर पर क्लिक कर देना है, add reel to your story पर क्लिक कर देना है। अब आपको यहाँ पर क्लोज फ्रेंड में ये स्टोरी को अपलोड कर देना है और उसके बाद डाउनलोड कर लेना है, तो ये आपकी डाउनलोड हो जाएगी, यानी कि आप इसको इसको इजीली आप गैलरी में डाउनलोड कर सकते हो। तो फ्रेंड्स आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, साथ साथ चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। फिर मिलता हमारे नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।